Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज पूरी Bharat is India team की तरफ से हमारे सभी दर्शकों को Holi की बहुत सारी शुभकामनाएं, सभी को हैप्पी Holi. तो आज की वीडियो में आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat पे। तो चलिए पहले ये video देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब, बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए हैं, thank you so much और happy Holi to you.
Thank you so much Arzoo. मैं आज स्पेशली बल्कि सारे देखने वालों को ना सिर्फ Bharat के अंदर, pakistan के अंदर भी हमारी माइनॉरिटीज, और अब दर हकीकत लोगों को अब पता नहीं है, pakistan में भी एक बहुत बड़ी इस वक्त जो पॉपुलेशन है वो Holi मनाते हैं। अब मैं आज Holi पे ही कुछ अपनी जो मेरी जो देखिए मैं स्टूडेंट हूँ, हर चीज को नहीं पढ़ता। Holi एक बहुत बड़ा पुराना फेस्टिवल है और बिलखसूस इसकी हिस्ट्री के बारे में जो मैं आज पढ़ रहा था वो भी शेयर करना चाहूंगा कि ये गुप्ता सिविलाइजेशन के दौर से ये इसको सेलिब्रेट किया जाता है, सातवीं सदी से ऑलमोस्ट। और उसके बाद होलिका जो इसमें एक तो खैर सबसे पहले तो मैं राधे राधे कहना चाहूंगा, श्री राधे कृष्णा, क्योंकि ये फेस्टिवल जो है मनाया जाता है इसमें कृष्णा और राधा के हवाले से, डेटी जो उनके हवाले से। तो जो इसके बारे में एक हिस्टोरिकली कहा जाता है कि एक राजे थे, उनकी बेटी का नाम होलिका था, तो वो बार बार उससे इंसिस्ट करते थे कि you tell me कि either I am strong और गॉड is strong, तो वो बार बार गॉड का नाम लेती थी, तो फिर उसको उन्होंने गुस्से में आके जला दिया। तो इसमें खासकर एक बॉन फायर है, शाम को आग भी लगाई जाती है, उसके आसपास ढोलकी बजाई जाती है, गीत गाए जाते हैं सारे, तो उसी को जो है देखा जाता है। लेकिन फेस्टिवल ऑफ कलर्स जिसमें जो और फेस्टिवल्स कलर और इसमें स्प्रिंग सीजन को welcome किया जाता है, और जो पूर्णिमा है, फुल पूरा पूरा जो है इसमें चांद है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। ना सिर्फ इसको हिंदू बल्कि मैं हिस्टोरिकली जब पढ़ रहा था तो सब कॉन्टिनेंट जो Bharat, जो यूनाइटेड Bharat था उसमें सारे मजाहिब इसको सेलिब्रेट करते थे। मेरे लिए बड़ा एक, एक बहुत बड़ी बात थी कि इसको रेड फोर्ट, लाल किले के अंदर भी सेलिब्रेट किया जाता था और इसको कहा जाता था ईद उल गुलाबी, ईद उल गुलाबी इसका नाम था। और आबपाशी के नाम से, और जो इसको बैन किया हमारे भाईजान औरंगजेब साहब थे, वो ज्यादा थोड़े फनेटिक थे, तो उन्होंने आके इसको बैन कर दिया। लेकिन जो ही वो फवाद, फौत मरते गए, बहादुर शाह जफर ने इनको रिस्टोर किया 1665 में फिर दोबारा, और ना सिर्फ रिस्टोर किया बल्कि Holi के ऊपर उन्होंने शायरी भी की, उन्होंने इसके ऊपर शायरी भी की थी। फिर इसको ना सिर्फ हिंदू बल्कि जैन और सिख भी सेलिब्रेट करते हैं। आखिरी गुरु जो थे उन्नीसवीं सदी में गुरु गोबिंद साहब, उन्होंने इसको बल्कि सेलिब्रेट किया गया सेलिब्रेट करते थे मार्शल आर्ट्स के हवाले से। मार्शल और उसमें सिख वॉरियर जो हैं, बल्कि उस दिन आपने घोड़ों पे आ, आके सारी अपने वो मार्शल आर्ट का सारा होली मोहल्ला उसको कहते हैं, वो भी उन्होंने सेलिब्रेट किया। जो मैं आज आज एक यूनिक चीज आपको बताऊंगा जो मैंने मुझे पहले नहीं पता थी, वो ये थी कि एक तो महाराजा रंजीत सिंह इसको बिलावल गार्डन थे उसके अंदर इसको सेलिब्रेट करते थे और उनके बाद भी ये उनकी औलाद भी या दूसरे लोग भी इसको सेलिब्रेट करते हैं। जो मैं आज देखने वालों को एक यूनिक चीज बताऊंगा, बल्कि आज आपको भी बताऊंगा कि जो मुख्तलिफ कलर इस्तेमाल किए जाते हैं वो कहां से लिए जाते हैं। ग्रीन कलर जो है वो मेहंदी के पत्तों से लिया जाता है, येलो कलर चिक पीस से लिया जाता है, ब्लू कलर जो है वो अंगूर और बेरीज, ग्रेप्स और बेरीज से लिया जाता है, पर्पल कलर चुकंदर से लिया जाता है, बीट रूट से लिया जाता है, जो ब्राउन कलर है वो टी लीव से बनाया जाता है और जो काला कलर है ब्लैक उसको आंवला लीव से लिया जाता है। तो ये मैं इसके साथ मेरे लिए this is this was new. और मैं खुद अभी तकरीबन तीन बजे के करीब, अभी तो एक बजा है, तीन बजे के करीब मैं खुद एक होली फेस्टिवल में जा रहा हूँ। हमारे वॉशिंगटन डीसी के जो हमारे हिंदू बरादरी है वो सेलिब्रेट कर रही है, and I am invited as well. तो उसमें मैं आपको सबको खुशियों का पैगाम, स्प्रिंग का, लंबी जिंदगी, सेहत का, और खास कर इस वक्त तो दो तार दो चार चीजें मैं मेंशन करना चाहूंगा आरजू। एक तो होली है, इसी होली के अंदर रमजान भी है और इसको सेलिब्रेट करें, एंजॉय करें। मैं हमेशा इस चीज को कहता हूं कि खुशियों में शरीक हो तो आप खुश हो जाएंगे। दूसरों की खुशियों में शरीक होना सीखें, आप दूसरों की खुशियों को सेलिब्रेट करना सीखें। बहुत जरूरी है कि आप एक खुशी को स्प्रेड करें। और मैं जिस तरह पहले पहले कहा है कि मैं इस चीज का एक फर्म बिलीवर हूं, डॉक्टर दीपक चोपड़ा साहब हैं, उन्होंने कहा था कि you try to make others happy, you will become happy. मैं प्रैक्टिकली उस चीज को अपने ऊपर करके मैंने देखा है, लर्न किया है। आप it will bring happiness to you beyond the beyond the hat of radicalize और ये एक रिजिड होना और दूसरों से नफरतें, गुस्सा हर वक्त, इससे कोशिश करें, इज्तनाब करें, दूर रहने की कोशिश करें। इस वक्त मैं बल्कि जो सबसे ज्यादा कंडेम करना चाहूंगा, एक तो ये है कि pakistan में तीन दहशतगर्दी के वाकया हो चुके हैं और जो कल सबसे बड़ा वाकया परसों मास्को के अंदर हुआ है उसको मैं कंडेम करना चाहूंगा। ये इस्लाम नहीं है, बल्कि कोई भी दुनिया का मजहब किसी दूसरे शख्स की जान लेना, बल्कि किसी जानवर की भी जान लेना, और फिर आप कि आपका रिलीजन आपको क्रेडिट देगा, आप खुदा के करीब चले जाएंगे, आप जन्नत में चले जाएंगे।
बिल्कुल।
प्लीज ये मैं इसको कंडेम करूंगा। This is not any religion, not only Islam, any religion इस चीज को प्रमोट नहीं कर सकता। सौ माओ के बच्चे मारे गए हैं, सौ बच्चों के बाप मारे गए हैं।
बिल्कुल।
सौ बीवियों के हस्बैंड मारे गए हैं। मैं उस पर दुख भी, दुख का इजहार करूंगा और अफसोस करूंगा और मरने वालों के लिए दुआ करूंगा कि उनके लिए बेहतरी हो, जो जख्मी हैं उनको सेहत हो। और मैं खुदारा फिर मेरी एक रिक्वेस्ट है, इन चीजों से बड़ा होकर सोचने की कोशिश करें। आ, किसी जानवर को भी तकलीफ देना बहुत बुरी बात है, किसी के फीलिंग्स को हर्ट करना भी एक बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ नामुनासिब बात है। और इस चीज को फिर प्रमोट करना, मैं कंडेम करूंगा इस चीज को। इन जो लोगों को यही सोचना चाहिए था रमजान के अंदर आप ये काम कर रहे हैं। और फिर देखा जो जो चार लोग उन्होंने पकड़े, ग्यारह लोग पकड़े हैं, जो चार उसमें थे, उसमें उन्होंने कहा बड़े थोड़े थोड़े पैसे, पांच पांच हजार डॉलर, थोड़े थोड़ी रकम से आके उन्होंने इतना बड़ा जो एक, एक इतना गलत स्टेप लिया है। अब उसका रिटेलिएशन होगा। पुतिन साहब जो हैं उन्होंने, क्योंकि अभी रिसेंटली उन्हें एक हैवी मैंडेट मिला है, 88% वोट मिले हैं। चले उसमें कुछ कहते हैं जी इधर से उधर धांधली भी होगी, लेकिन इस वक्त Putin popular in Russia, economy उनकी ठीक है, रूबल इज परफॉर्मिंग राइट, और नेशनलिस्ट हैं, और यूक्रेन की वजह से he is popular in Russia, और साथ उनको चाइना की सपोर्ट हासिल है, और उन्होंने ऑलमोस्ट थ्रेट दी है कि मैं इसका बदला लूंगा।
हम्म।
और जो शवाहिद मिल रहे हैं उसमें आज बिलखसूस मैं जो आज सुबह आपके सेगमेंट में आने से पहले जो पढ़ रहा था, आ, उनका गुस्सा इजराइल और अमेरिका की तरफ जाता नजर आ रहा है। आ, उसमें जो पेंटागन के जो व्हाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन हैं किर्बी, उनके हवाले से भी थ्रेट्स जो उन्होंने जो इंकशाफ किया था। फिर दूसरा आज जो वाकया सामने आ रहा है जो वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि अमेरिका ने इस वाकये के होते ही फौरन यूक्रेन और दूसरे ममालिक का इसमें इसमें कोई इसमें शमूलियत से फौरन इनकार किया है, और उसको रशिया इस तरीके से देख रहा है कि इन्हें इतने बावसूख जराए से किस तरह पता था कि Ukraine is not involve in it. और मैं इस वक्त उनका सबसे ज्यादा गुस्सा दो कंट्रीज के ऊपर नजर आ रहा है, इसराइल और अमेरिका। तो मैं समझता हूं कि दुनिया इस वक्त जो है वो मुसलसल तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, और जो रशिया ने स्पेस के अंदर अपना एटॉमिक प्रोग्राम है उसको वो अगले लेवल पर लेके जाना चाहते हैं। इस वक्त रशिया का सबसे ज्यादा यूक्रेन वार में नुकसान जो हो रहा है वो सैटेलाइट्स के जरिए हो रहा है, और वो दूसरे ममालिक के सैटेलाइट्स को तबाह करने का इरादा रखते हैं।
बिल्कुल ऐसे है, लेकिन सर pakistan में एक खबर और है जो लोग बहुत देख रहे हैं और बहुत दिलचस्पी से देख रहे हैं, वो है इसहाक डार साहब का स्टेटमेंट कि उनका कहना है कि जो बिजनेस कम्युनिटी है pakistan की वो चाहती है कि भारत के साथ ट्रेड हो। अब क्या भारत किस तरह का रिस्पॉन्स करेगा, ये बात जरूर सब लोग सोच रहे हैं कि क्या भारत दोबारा तैयार होगा हमारे साथ बात करने के लिए, ट्रेड करने के लिए?
देखिए, आप पहले सबसे पहले तो आप उस उसका उसके माहौल बनाएंगे, आप उसकी तरफ बेबी स्टेप्स लेंगे।
तब ये चीजें होंगी। इसहाक डार साहब के बयान से चीजें नहीं सेटल होंगी, बल्कि इनके जो फैमिली मेंबर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने बल्कि अपने दौर में पिछले 18 महीने की जो उनकी हुकूमत थी, उन्होंने आते ही न्यू दिल्ली के अंदर कमर्शियल अटैची को भेज दिया था, लेकिन एक डॉलर की, एक रुपए की तिजारत नहीं हुई। आपका माजी में देखा जाए, आप एक स्टेप्स आगे लेते हैं, दो स्टेप पीछे की तरफ ले लेते हैं। तो इस तरह आपको मुस्तकिल मिजाजी दिखानी होगी। आपको सबसे पहले तो जो सबसे बड़ा गिला है इस वक्त Bharat को दहशतगर्दी के हवाले से, उसकी तरफ आपको उनको एतमाद में लेना होगा। उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनको जो उनकी एलिगेशंस हैं, जो इल्ज़ामात हैं, उनको क्लियर करना होगा। दूसरा, अगर इस वक्त देखा जाए, इसहाक डार साहब फॉरेन मिनिस्टर हैं। सबसे पहले तो फॉरेन पॉलिसी की तरफ में अगर देखा जाए तो इस वक्त आपके जितने पड़ोसी हैं वो सब आपसे नाराज हैं। Bharat भी नाराज है, ईरान हमला कर चुका है, अफगानिस्तान मुसलसल धमकियां दे रहा है, चाइना का सी पैक आप उसके पकौड़े बना के खा गए, आपने पिज्जे खा गए। तो इस वक्त सारी दुनिया, दूरी दूसरी दुनिया तो छोड़ दें, जो चार पड़ोसी हैं वही नाराज हैं। क्या ही अच्छा हो कि इसहाक डार साहब सबसे पहले इन चारों मुल्कों का दौरा करें और उनके उनकी लिस्टें जो उनको एतराजात हैं जाके वो क्लैरिफाई करें, फिर उसके बाद ट्रेड की बात करें। मैं आरजू, आपको शायद पता होगा कि मैं मेरी सबसे ज्यादा फीलिंग्स और मेरी रिसर्च और मेरा जो रिलेशनशिप्स है वो Bharat के साथ, आपको पता है जितना मेरा Bharat के साथ लेना देना, मेरी फीलिंग्स है, मेरा ख्याल है शायद ही किसी और पाकिस्तानी की होंगी। आ, मैं उन्हें फैमिली मेंबर समझता हूँ, मेरी फैमिली।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और उनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, खासकर जब इन दोनों ने बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर अपने मुल्क pakistan के बारे में भी, उसके हालात के बारे में भी काफी चर्चा की। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। और एक बार फिर से हमारी पूरी टीम की तरफ से हर एक दर्शक को, हर एक Bharat is India टीम के सब्सक्राइबर को हैप्पी Holi। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसे किसी इंटरेस्टिंग और जबरदस्त वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.